हेलो फ्रेंड्स, त्योहारों के समय में बाहरी मिलावटी सामानों से खाने से बचिए और घर पे बनाइए moongphali ki barfi, जो खाने में बहुत टेस्टी और बहुत ही कम लागत में बनकर रेडी हो जाती हैं। ये आप डेढ़ सौ रुपये में लमसम आप वन के जी बर्फ़ी बना सकते हैं और बहुत ही आसानी से बनकर रेडी हो जाती हैं। चलिए बनाते हैं। इनको बनाना भी बहुत ही आसान है। यहाँ पे हमने वन कप मूंगफली ली है। ये आप मूंगफली के दाने मार्केट में आसानी से मिलते हैं, उनको ले सकते हैं। यहाँ पे हम एक पैन रखेंगे, पैन में मूंगफली डालेंगे और उसको हम लो टू मीडियम फ्लेम में रोस्ट करेंगे। आप लोग हमारे वीडियो को देखते ज़रूर हैं, लेकिन आप सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और आपको हम नई नई डिशेस बताते रहेंगे। और कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आप हमारे वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, तो हमें भी पता चलेगा कि हमारे वीडियो कहाँ से देखे जा रहे हैं। ये देखिए, ऐसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम में रोस्ट करना है और कंटिन्यू चलाते हुए ही मूंगफलियों को रोस्ट करना है। वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए, तभी आपकी डिश अच्छी बनेगी। ये देखिए, रोस्ट हो रही है हमारी मूंगफली, अब रोस्ट हो चुकी है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इनको हम ठंडा करेंगे। ये देखिए, अब इनको हम ठंडा करेंगे। एक प्लेट में हम इनको निकाल लेंगे। ये खाने में टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट बर्फ़ी लगती है। अब यहाँ पे हम हाफ कप नारियल का बुरादा लेंगे। इसको आप मार्केट से भी ले सकते हैं और नारियल के गोले को घर पे ही कद्दूकस कर सकते हैं, लेकिन कद्दूकस हमें छोटे वाले साइड से करना है ताकि बहुत ही छोटा-छोटा पीसेस में कद्दूकस किया हुआ बुरादा निकले। और इसको एक मिनट के लिए ही हमें हल्का सा रोस्ट करना है, लो फ्लेम में बिल्कुल हमें इसको रोस्ट करना है। ये बर्फ़ी स्वादिष्ट और यमी बनाने के लिए यहाँ पे हमने नारियल का बुरादा डाला है। अगर आप नारियल बुरादा नहीं डालना चाहते हैं तो मत डालिए, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है, इसलिए हमने इसको ऐड किया हुआ है। अब यहाँ पे हम एक कपड़ा लेंगे और इसमें हम मूंगफली ऐड करेंगे। मूंगफली छिक्कल निकालने का बहुत ही सीक्रेट और बहुत ही आसान तरीका है। कपड़े के चारों कोने पकड़कर इसको आसानी से हम इसके छिक्कल ऐसे मसल के निकाल देंगे और बहुत ही आसानी से निकल भी जाते हैं और कहीं पे भी गंदगी नहीं फैलती है। ये देखिए, ऐसे हमें निकाल लेने सारे छिक्कल। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब हम इसके, ये देखिए हमारे छिक्कल निकल चुके हैं। अब हम एक छन्नी लेंगे, ये देखिए इससे हम छान के निकाल लेंगे।
अब इसको हम ऐसे छान के सारे दानों को निकालेंगे। देखिए कितने ईजिली छिक्कल भी निकल रहा है और कहीं पे भी गंदगी नहीं फैल रही है। ऐसे ही हम निकाल लेंगे। ये देखिए बिल्कुल साफ़ हो चुकी हैं मूंगफली के दाने। ऐसे हम सारे दानों को साफ़ कर लेंगे। अब यहाँ पे हमने ग्राइंडिंग जार में मूंगफली को ट्रांसफ़र कर लिया और रोक रोक के हमें मिक्सी को ग्राइंड करना है। ये देखिए हमारा ग्राइंड हो चुका है। आप कंटिन्यू मत चलाइएगा, वरना मूंगफली अच्छी ग्राइंड नहीं होगी और बहुत ही गीली हो जाएगी, इसलिए हमें रोक रोक के ग्राइंड करना है। अब इसमें हम दो से तीन चम्मच मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। जो सूखा पाउडर होता है उसी को हमें ऐड करना है। इसको ऐड करके हम इसको मिक्स कर लेंगे। सभी को आपस में हमें मिक्स कर लेना है। बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही यूनिक तरीके से ये बर्फ़ी बनाएँगे। खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा और आप पूरा मैनेजमेंट बनाकर ही चलिएगा, वरना आपकी डिश अच्छी नहीं बनेगी। जैसे हम बता रहे हैं उसी हिसाब से बनाइएगा, तभी आपकी डिश अच्छी बनेगी। अब हम एक पैन लेंगे और उसमें हाफ लीटर दूध ऐड करेंगे। यहाँ पे मेरा दूध पहले से बॉईल किया हुआ है। आप नॉर्मल दूध को भी बॉईल करके यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम मूंगफली का जो बुरादा बनाया हुआ है, अब इसको हम ऐड करेंगे। थोड़ा-थोड़ा ही हमें ऐड करना है, वरना इसमें लम्स पड़ जाएंगे। अगर आप एडजस्ट कर सकते हैं तो मीडियम टू लो फ्लेम में एडजस्ट कर लीजिए, वरना गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और इसको पहले मिक्स कर लिए, फिर गैस का फ्लेम ऑन कर ले। ये देखिए ऐसे थोड़ा-थोड़ा डालकर ही हमें इसको चला चला के ऐड करना है। ऐसे हम कंटिन्यू चलाते भी रहेंगे और थोड़ा-थोड़ा डालते भी रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े। ये देखिए ऐसे हमें ऐड करते रहना है। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए हमने पूरा डाल लिया है। अब इसमें हमने हाफ कप चीनी ऐड करी हुई है। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मीठा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको हम चलाते हुए कंटिन्यू गाढ़ा करते रहेंगे। ये जितना खौलता जाएगा उतना गाढ़ा होता जाएगा। ऐसे हमें कंटिन्यू चलाते हुए इसको बनाते रहना है, इसको गाढ़ा करते रहना है। टेस्ट में बहुत स्वादिष्ट लगती है और बहुत ही आसानी से बनकर रेडी हो जाती है। ना कोई चाशनी, ना कोई मावा, किसी भी चीज़ की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। ये देखिए गाढ़ा होने लगा है। ऐसे ही हम और अभी इसको चलाएंगे अच्छे से। हम इसको बर्फ़ी के डो फॉर्म में ले आएंगे, जैसा बर्फ़ी का डो होता है। अब इसमें थोड़ा सा हम इलायची पाउडर ऐड करेंगे।
इससे महक अच्छी आ जाती है। इसको फिर से हम चलाते रहेंगे और इसका साइड का पार्ट हम उसी में ऐड करते रहेंगे निकाल निकाल के। और कंटिन्यू चलाते हुए ही हमें इसको बनाना है, वरना नीचे से जल जाएगी। ये देखिए अब और गाढ़ा हो चुका है। ये खाने में टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट है और बिना घी, बिना मावा और बिना चीनी चाशनी की बनी हुई है। देखिएगा, हमने एक भी चम्मच घी का यूज़ नहीं किया हुआ है। ये देखिए, अब इसमें हमें देखना है कि बन गया कि नहीं। हाथों में एक छोटा सा बॉल सा बनाएँगे लेकर बैटर को। अगर बॉल बन रहा है तो आपका बैटर बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। अब हमारा बैटर बन चुका है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और एक प्लेट लेंगे और इसमें हम घी थोड़ा सा लगा लेंगे। थोड़ा सा घी लगाने के बाद में इसमें हम बर्फ़ी ऐड करेंगे। अब हम प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे बर्फ़ी को। पूरे बैटर को हम प्लेट में ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा बैटर हमें थिक ही रखना है क्योंकि थोड़ा सा मोटी बर्फ़ी अच्छी लगती है, इसीलिए हमने छोटी सी प्लेट में बनाया हुआ है। अब इसको हमें फैला लेना है, बराबर साइज़ में हमें फैलाना है। अब इसको हम देखिए चिकना करेंगे। ये देखिए एक स्पैचुला से हम इसको चिकना कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ये चिकना भी हो जाता है। ये देखिए खाने में टेस्टी और बहुत ही लाजवाब बर्फ़ी बनकर रेडी होती है। अब इसको हम दो घंटे के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये देखिए दो घंटे हो चुके हैं और बर्फ़ी हमारी एडजस्ट हो चुकी है। अब इसको हम कट करेंगे, पीसेस में हम कट करेंगे। इसके आप कैसे भी पीसेस कट कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पे हमने डायमंड शेप में कट करी है, आप स्क्वायर शेप में भी कट कर सकते हैं अपने हिसाब से। आप इसको कट करिए। यहाँ पे कुछ हमने ड्राई फ्रूट्स कट करके डाले हैं, हमने पिस्ता को कट करके ऐड किया हुआ है। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। अब इसको हम बर्फ़ी को निकालेंगे पीसेस में। देखिए कितनी आसानी से निकल कर आ रही है हमारी बर्फ़ी। खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है और बहुत ही लाजवाब बर्फ़ी है। बनी है ना बिना चाशनी, मावा और बिना घी की। देखिए कितनी स्वादिष्ट और देखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है ये बर्फ़ी। आपको हम जूम करके भी दिखाते हैं। देखिए कितनी अच्छी हमारी बर्फ़ी रेडी हुई है बनकर। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें। Thank you.